श्रीदुर्गामानस-पूजा उद्यत चंदन कुंकुमारुणपयोधाराभिराप्लाविता नानानग्यमणिप्रवालघटिता दत्ता गृहाणाम्बिके आमृष्टान सुरसुन्दरीभिर्भितो हस्ताम्बुजर्भक्तितो मातः सुंदरी भक्तकल्पलतिके। श्रीपादुकामादरात एक माता त्रिपुर सुंदरी, तुम भक्तजनों की मनोवांछा पूर्ण करने वाली कल्पलता हो। माँ, ये पादुका आदर पूर्वक तुम्हारे श्री चरणों में समर्पित है, इसे ग्रहण करो। यह उत्तम चंदन और कुमकुम से मिली हुई लाल जल की धारा से धोई गई है। भांति भांति की बहुमूल्य मणियों तथा मूंगों से इसका निर्माण हुआ है और बहुत सी देवांगनाओं ने अपने कर कमलों द्वारा भक्ति पूर्वक इसे सब ओर से धो पोंछकर स्वच्छ बना दिया है। एक देवेंद्राभिरचितम सुरगणैरादाय सिंहासन चंचिकांचन संचयाभिरचितम चारुप्रभाभास्वरम एतच्चम्पकेतकी परिम तैल महानिर्मल गंधोवर्तन्मादरेण तरुणीदत्त गृहाणाम्बिके दो माँ, देवताओं ने तुम्हारे बैठने के लिए यह दिव्य सिंहासन लाकर रख दिया है, इस पर विराजो। यह वो सिंहासन है जिसको देवराज इंद्र आदि भी पूजा करते हैं। अपनी कांति से दमकते हुए राशि राशि सुवर्ण से इसका निर्माण किया गया है। यह अपनी मनोहर प्रभा से सदा प्रकाशमान रहता है। इसके सिवा ये चंपा और केतकी की सुगंध से पूर्ण अत्यंत निर्मल तेल और सुगंध युक्त उबटन है, जिसे दिव्य युवतियां आदर पूर्वक तुम्हारी सेवा में प्रस्तुत कर रही हैं। कृपया इसे स्वीकार करो। दो पश्चात देवी गृहान शंभ गृहिणी श्री सुंदरी प्रायशो गंधद्रव्य समूह निर्भरतर धात्री फल निर्मलम तत्कैशा परिशोध्य कंक्तिकया मंदाकिनी स्रोतसी स्नात्वा प्रोज्ज्वल गंधकम भवतु हे श्री सुंदरी त्वन्मुदे। तीन देवी, इसके पश्चात यह विशुद्ध आंवले का फल ग्रहण करो। शिवप्रिये त्रिपुर सुंदरी, इस आंवले में प्रायः जितने भी सुगंधित पदार्थ हैं वे सभी डाले गए हैं। इससे ये परम सुगंधित हो गया है। अतः इसको लगाकर बालों को कंघी से झाड़ लो और गंगा जी की पवित्र धारा में नहाओ। तदनंतर ये दिव्य गंध सेवा में प्रस्तुत है। ये तुम्हारे आनंद की वृद्धि करने वाला हो। तीन सुराधिपति कामिनी कर सरोजनालिधितान सचंदनस्कुंकुमा गुरुभरेण विभराजिताम महाप्रमलोज्ज्वला सरशुद्ध कस्तूरिका गृहान वरदायिनी त्रिपुर सुंदरी श्रीप्रदे। चार संपत्ति प्रदान करने वाली वरदायिनी त्रिपुर सुंदरी, ये सरस शुद्ध कस्तूरी ग्रहण करो। इसे स्वयं देवराज इंद्र की पत्नी महारानी शची अपने कर कमलों में लेकर सेवा में खड़ी हैं। इसमें चंदन, कुमकुम तथा अगुरु का मेल होने से और ही इसकी शोभा बढ़ गई है। इससे बहुत अधिक गंध निकलने के कारण ये बड़ी मनोहर प्रतीत होती है। चार गंधर्वामरकन्नर प्रियत्मा संतान हस्ताम्बुज प्रस्तारैर्ध्रियमान्मुतमित्रम काश्मीर जापिंजम मातर्भास्वरभानुमण्डलल सत्कान्ति प्रदानोज्ज्वलम चैतन्यनिर्मल मातनोतु वस श्री सुंदरी त्वन्मुदम। पांच मां श्री सुंदरी, ये परम उत्तम निर्मल वस्त्र सेवा में समर्पित है, ये तुम्हारे हर्ष को बढ़ावे। माता, इसे गंधर्व, देवता तथा किन्नरों की प्रेयसी सुंदरियां अपने फैलाए हुए कर कमलों में धारण किए खड़ी हैं। ये केसर में रंगा हुआ पीताम्बर है, इससे परम प्रकाशमान सूर्यमंडल की शोभामयी दिव्य कांति निकल रही है, जिसके कारण ये बहुत ही सुशोभित हो रहा है। पांच स्वर्णाकल्पित कुंडले श्रुतियुगे हस्ताम्बुजे मुद्रिका मध्ये सारसना नितम्बफुल्के मंजीरम गृद्वे हरो वक्षसि कंकणो क्वनरनत्कारा करवन्वके विन्यस्तम मुकुट शीर्ष्यनुदिन दतोन्दम स्तूयताम। छह तुम्हारे दोनों कानों में सोने के बने हुए कुंडल झिलमिलाते रहें, कर कमल की एक अंगुली में अंगूठी शोभा पावे। कटिभाग में नितंबों पर करधनी सुहाये, दोनों चरणों में मंजीर मुखरित होता रहे, वक्ष स्थल में हार सुशोभित हो और दोनों कलाइयों में कंकन खनखनाते रहें। तुम्हारे मस्तक पर रखा हुआ दिव्य मुकुट प्रतिदिन आनंद प्रदान करे। ये सब आभूषण प्रशंसा के योग्य है। छह ग्रीवायां धृतकांतिकांतपटलम ग्रवेयका सुंदर सिंदूर विलसललाटफल के सौंदर्य मुद्राधरम राजिक जन्म उज्ज्वलोत्पलदल श्रीमोचने लोचने तद्दिव्यौषधि निर्मितम रचतु श्री शांभवी श्री प्रदे। सात धन देने वाली शिवप्रिया पार्वती, तुम गले में बहुत ही चमकीली सुंदर हंसली पहन लो। ललाट के मध्य भाग में सौंदर्य की मुद्रा चिन्ह धारण करने वाले सिंदूर की बेंदी लगाओ तथा अत्यंत सुंदर पद्मपत्र की शोभा को तिरस्कृत करने वाले नेत्रों में ये काजल भी लगा लो। ये काजल दिव्य औषधियों से तैयार किया गया है। सात अमंतरमंदरोन्मथित दुग्ध सिंधुद्भवम निशाककरोपमन त्रिपुर सुंदरी श्रीप्रदे गृहान मुखमीक्षतु मुकुर्बिम्बविद्रुमय अविनिर्मितम घच्छिदे रतिक्राम्बुजस्थायिनम। आठ पापों का नाश करने वाली संपत्तिदायिनी त्रिपुर सुंदरी, अपने मुख की शोभा निहारने के लिए ये दर्पण ग्रहण करो। इसे साक्षात रति रानी अपने कर कमलों में लेकर सेवा में उपस्थित हैं। इस दर्पण के चारों ओर मूंगे जड़े हैं। प्रचंड वेग से घूमने वाले मंदराचल की मथानी से जब क्षीर समुद्र मथा गया, उस समय ये दर्पण उसी से प्रकट हुआ था।
ये चंद्रमा की किरणों के समान उज्जवल है। आठ। कस्तूरी द्रवचंदना गुरु सुधाधाराभिराप्लावितं चंचित चंपकपाटलादिसुरभिद्रव्यये सुगंधीकृतं देवस्त्रीगणमस्तक स्थित महारत्नादिकुंभव्रजय रंभय शांभवी संभ्रमेन विमल दत्त। गृहाणाम्बिके नौ भगवान शंकर की धर्म पत्नी पार्वती देवी देवांगनाओं के मस्तक पर रखे हुए बहुमूल्य रत्नमय कलशों द्वारा शीघ्रता पूर्वक दिया जाने वाला यह निर्मल जल ग्रहण करो। इसे चंपा और गुलाल आदि सुगंधित द्रव्यों से सुवासित किया गया है तथा ये कस्तूरी रस चंदन, अगुरु और सुधा की धारा से अप्लावित है। नौ कहलारोत्पल नाग केसर सरोजाख्यावली मालती मल्लिकेरवकेतकादिकुसुमय रक्ताश्वामाराइभय पुष्पैर्माल्यभरेण वै सुरभिना नाना स्रोतस ताम्राभोज निवासिनी भगवती श्रीचंडिका पूजये। दसमय कहलार उत्पल नागकेसर कमल मालती मल्लिका कुमुद केतकी और लाल कनेर आदि फूलों से सुगंधित पुष्पमालाओं से तथा नाना प्रकार के रसों की धारा से लाल कमल के भीतर निवास करने वाली श्री चंडिका देवी की पूजा करता हूँ। दस मासी गुग्गुल चंदना गुरुर्जय कर्पूर शैलेजय रमाध्विकैः सह कुंकुमैः सुरचितैः सर्पिभ्रामिश्रितैः सौरभ्यस्थितिं दिरे मणिमये पात्रे भवेत् प्रीत्यै धूपोऽयं सुरकामिनी विरचितः श्रीचंडिके त्वन्मुदे। ग्यारह श्रीचंडिका देवी देववधुओं के द्वारा तैयार किया हुआ ये दिव्य धूप तुम्हारी प्रसन्नता बढ़ाने वाला हो। ये धूप रत्नमय पात्र में जो सुगंध का निवास स्थान है रखा हुआ है, ये तुम्हें संतोष प्रदान करे। इसमें जटामांसी, गुग्गुल, चंदन, अगुरु, चूर्ण, कपूर, शिलाजीत, मधु, कुमकुम तथा घी मिलाकर उत्तम रीति से बनाया गया है। ग्यारह घृतद्रव परिस्फुरिद्रुचिरत्नैश्चान्वितो महातिमिर्नाशनः सुरनितम्बिनी निर्मितः सुवर्ण चषकस्थितः सघन सार्वर्त्यान्वित स्तव त्रिपुर सुंदरी स्फुरति देवी दीपो मुदे। बारह देवी त्रिपुर सुंदरी, तुम्हारी प्रसन्नता के लिए यहाँ ये दीप प्रकाशित हो रहा है। ये घी से जलता है। इसकी दियट में सुंदर रत्न का डंडा लगा है। इसे देवांगनाओं ने बनाया है। ये दीपक सुवर्ण के चषक पात्र में जलाया गया है। इसमें कपूर के साथ बत्ती रखी है। ये भारी से भारी अंधकार का भी नाश करने वाला है। बारह जाति सौरभ निर्भर रुचिकर शाल्योदना निर्मल युक्तम हिंगुमरीचीर सुरभिद्रव्यान्वितर्व्यञ्जनय पक्वानेन सपायसेन मधुना दध्याज्यसम्मिश्रितं नैवेद्यम सुरकामिनी विरचितम श्रीचंडिके त्वन्मुदे। तेरह श्रीचंडिका देवी देववधुओं ने तुम्हारी प्रसन्नता के लिए ये दिव्य नैवेद्य तैयार किया है। इसमें अगहनी के चावल का स्वच्छ भात है जो बहुत ही रुचिकर और चमेली की सुगंध से वासित है। साथ ही हींग, मिर्च और जीरा आदि सुगंधित द्रव्यों से छौंक बघार कर।
बनाए हुए नाना प्रकार के व्यंजन भी हैं। इसमें भांति भांति के पकवान, खीर, मधु, दही और घी का भी मेल है। तेरह लवंकलकोज्ज्वलम बहुलनागवल्लीद सजातिफल कोमल सघन सारपूगीफलम सुधाम धुरिमाकुल रुचिरत्नम पात्र स्थितम गृहाण मुख पंकजे स्फुरितमं तांबूलकम। चौदह माँ सुंदर रत्नमय पात्र में सजाकर रखा हुआ ये दिव्य तांबूल अपने मुख में ग्रहण करो। लवंग की कली चुभोकर इसके बीड़े लगाए गए हैं, अतः बहुत सुंदर जान पड़ते हैं। इसमें बहुत से पान के पत्तों का उपयोग किया गया है। इन सब बीरों में कोमल जावित्री, कपूर और सोपारी पड़े हैं। ये तांबूल सुधा के माधुर्य से परिपूर्ण है। चौदह शरत प्रभाव चंद्रमः स्फुरित चंद्रिका सुंदर गलत सुरंगिनी ललित मौक्तिकाडंबर गृहाण नवकांचन प्रभव दंड खंड उज्ज्वलम महात्रिपुर सुंदरी प्रकटमात्पत्रम महत। पंद्रह महात्रिपुर सुंदरी माता पार्वती, तुम्हारे सामने यह विशाल एवं दिव्य छत्र प्रकट हुआ है, इसे ग्रहण करो। ये शरत काल के चंद्रमा की चटकीली चांदनी के समान सुंदर है। इसमें लगे हुए सुंदर मोतियों की झालर ऐसे जान पड़ती है मानो देवंदी गंगा का स्रोत ऊपर से नीचे गिर रहा हो। ये छत्र सुवर्णमय दंड के कारण बहुत शोभा पा रहा है। पंद्रह मात्सिव मुदमातनोतु सुभगस्त्रीभिः सदान्दोलितं शुभ्रं चाम्रमिन्दुकुंसदृशन प्रस्वेदुःखापहं सद्योगस्त्यवसिष्ठनारदशुक व्यासादिवाल्मीकिभिः स्वे चित क्रियमाण एव कुरुता। शर्मानी वेदध्वनि। सोलह माँ सुंदरी स्त्रियों के हाथों से निरंतर दुलाया जाने वाला ये श्वेत चावर, जो चंद्रमा और कुंद के समान उज्ज्वल तथा पसीने के कष्ट को दूर करने वाला है, तुम्हारे हर्ष को बढ़ावे। इसके सिवा महर्षि अगस्त्य, वशिष्ठ, नारद, शुक, व्यास आदि तथा वाल्मीकि मुनि अपने अपने चित्त में जो वेद मंत्रों के उच्चारण का विचार करते हैं, उनकी वह मन संकल्पित वेदध्वनि तुम्हारे आनंद की वृद्धि करे। सोलह स्वर्गांगणे वेणुमृंगशंखभैरिनी नादैरुपगीयमाना कोलाहलरालिता तवास्तु विद्याधरी नृत्य कला सुखाय। सत्रह स्वर्ग के आंगन में वेणु, मृदंग, शंख तथा भेरी की मधुर ध्वनि के साथ जो संगीत होता है तथा जिसमें अनेक प्रकार के कोलाहल शब्द व्याप्त रहता है, वह विद्याधरी द्वारा प्रदर्शित नृत्य कला तुम्हारे सुख की वृद्धि करे। सत्रह देवी भक्तिर्सभावित वृते प्रियता यदि कुत्पि लभ्यते तत्र लौल्यमपि सत्फलमैक जन्मकोटिभिरपि न लभ्यम। अठारह देवी, तुम्हारे भक्ति रस से भावित इस पद्यमय स्तोत्र में यदि कहीं से भी कुछ भक्ति का लेश मिले तो उसी से प्रसन्न हो जाओ माँ। तुम्हारी भक्ति के लिए चित्त में जो आकुलता होती है वही एकमात्र जीवन का फल है। वह कोटि कोटि जन्म धारण करने पर भी इस संसार में तुम्हारी कृपा के बिना सुलभ नहीं होती। अठारह एतैः षोडशभ्यः पद्यैरुपचारोपकल्पितैः यः परा देवता स्तौति स तेषां फलमाप्नुयात्। उन्नीस इति दुर्गात्रे दुर्गामानपूजा समाप्ता। इस उपचार कल्पित सोलह पद्यों से जो परा देवता भगवती त्रिपुर सुंदरी का स्तवन करता है, वो उन उपचारों के समर्पण का फल प्राप्त करता है। एक नौ।